आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, तो आज का हमारा क्वेश्चन है the equation of the line representing the sides of the triangle are three x minus four y is equals to zero, x plus y is equals to zero and two x minus three y is equals to seven. ठीक है, the line three x plus two y is equals to zero always passes through the option one incenters, option two centroid, option three circumcentre and option four orthocentre. ठीक है, तो हमें पास क्या दिया है, हमारे पास तीन लाइन की इक्वेशन दी है, साइड ऑफ ट्रायंगल दिया है, मतलब हमारे पास एल वन है कितना, three x minus four y is equals to zero, ये हमारा एल वन है। एल टू क्या है हमारा, x plus y is equals to zero. L three क्या है, two x minus three y is equals to seven. ठीक है, हमें पता है कि हमारी जो लाइन की इक्वेशन होती है वो कैसी होती है, y is equals to m x plus c type की, जहां m हमारा क्या होता है, स्लोप होता है। ठीक है, तो ये इसे अगर हम y is equals to m x plus c type का बनाए तो हमारा m क्या होगा, एल वन के लिए हमारा m होगा, m फॉर एल वन हो जाएगा is equals to three by four, या फिर हम इसे ऐसे भी दे सकते हैं, m क्या होता है, m होता है minus x coefficient of x upon coefficient of y। ठीक है, माइनस कोफिशिएंट ऑफ x क्या है, three upon y, coefficient of y minus four, minus minus cancel, three by four m L one. Slope of L two क्या हो जाएगा, स्लोप ऑफ एल टू हो जाएगा माइनस वन। ठीक है, और स्लोप ऑफ एल थ्री क्या हो जाएगा, स्लोप ऑफ एल थ्री हो जाएगा टू बाई थ्री। ठीक है, ये हमारे तीनों लाइन के स्लोप आ गए। ठीक है, अब हम देखते हैं कि अगर हम L slope of L one into slope of L three करें तो कितना आ जाए, स्लोप ऑफ एल वन क्या है थ्री बाई फोर और स्लोप ऑफ एल थ्री क्या है टू बाई थ्री। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा वन बाई टू। मतलब गाइस हमें पता है कि अगर किसी दो लाइन के स्लोप हमें पता है एम वन और एम टू, दो, दो लाइन है और एक पहली लाइन का स्लोप है एम वन और दूसरी लाइन का स्लोप है एल टू, और उनका मल्टीप्लाई कराने पर अगर माइनस वन आता है तो एम वन और एम टू लाइन जो होती है वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है, पर यहाँ पे माइनस वन नहीं आ रहा है। अगर दोनों लाइन का हम दोनों लाइन के स्लोप का मल्टीप्लाई करा, करा रहे हैं तो माइनस वन नहीं आ रहा है, तो मतलब एल वन और एल थ्री जो है वो आपस में परपेंडिकुलर नहीं होंगी। और हमारे पास चौथी लाइन क्या है? The line three x plus two y is equals to zero always passes, ठीक है। लाइन इसको हम एल से डिनोट कर लें, three x plus two y is equals to zero, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं कि गाइज ये लाइन किससे पास हो, अगर हम यहाँ पे put x is equals to zero रखें तो x is equals to zero, then two y is equals to zero, that means y is equals to be zero, तो y is equals to zero आएगा। तो मतलब ये line x comma y zero comma zero मतलब ओरिजिन से पास हो रही है। ये जो लाइन है three x plus two y वो ओरिजिन से पास हो रही है, ठीक है। अब इसका स्लोप क्या होगा? इसका स्लोप हो जाएगा हमारे पास M L coefficient minus coefficient of x upon coefficient of y two, तो एम एल हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। अब हम यहाँ से देख पा रहे हैं कि एम एल जो है माइनस थ्री बाई टू है और एल थ्री जो है टू बाई थ्री है। तो अगर हम M L into M L three कराएं तो हमें क्या मिलेगा? एम एल है minus three by two into L three है टू बाई थ्री, ठीक है। तो ये हमें क्या मिल रहा है? माइनस वन। मतलब यहाँ से हम कह सकते हैं कि L is perpendicular to L three, ठीक है। यहाँ से हम कह सकते हैं। तो हमारा ट्रायंगल किस तरह से होगा? हमारा ट्रायंगल कुछ ऐसा दिखेगा, ये हमारा ट्रायंगल बनेगा ऐसा कुछ, क्योंकि हमने देखा कि L one L two L three कोई भी आपस में परपेंडिकुलर नहीं है, ठीक है। तो हमारा ट्रायंगल कुछ ऐसा होगा। हमने देखा कि L one L two L three कोई भी आपस में परपेंडिकुलर नहीं है। हमने इसको दे दिया एल वन, ये हमारी लाइन है एल वन। एल वन क्या है? एल वन है हमारी, एल वन क्या है हमारी three x minus four y is equals to zero, तो ये हो जाएगा three x minus four y is equals to zero, ये हो गई एल वन, ठीक है। ये हो गई एल टू। एल टू क्या है हमारी? एल टू है हमारी x plus y is equals to zero, ठीक है। और ये हो गई एल थ्री। एल थ्री क्या है? Two x minus three y is equals to seven, ठीक है। ये हमारी L one L one L two L three हो गई। अब हमने देखा कि L one L two L three तीनों ही एक दूसरे के परपेंडिकुलर नहीं है, तो हमारा ट्रायंगल ऐसा होगा। हमने देखा कि जो एल है, जो ओरिजिन से पास हो रहा है, वो एल थ्री के परपेंडिकुलर है। मतलब ये जो लाइन होगी एल, एल वो एल थ्री के परपेंडिकुलर होगी, कुछ ऐसी, ठीक है। ये लाइन कुछ ऐसी होगी जो एल थ्री के परपेंडिकुलर होगी, मतलब एल थ्री के साथ 90 डिग्री का कोण एंगल बना रही होगी। ये हमने दे दिया ए बी सी। और हमने देखा कि ये जो लाइन है एल, ये लाइन जो है एल, ये ओरिजिन से पास हो रही है, मतलब ये इस पॉइंट से पास हो रही है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ओरिजिन, ठीक है। और हमें पता है कि जो ट्रायंगल का जो पॉइंट ओरिजिन होता है, जो जीरो कॉमा जीरो पॉइंट होता है, वो कौन सा पॉइंट होता है? वो ऑर्थो सेंटर होता है।
Ortho centre. ठीक है, तो हमने देखा कि ये जो लाइन है ये बी से होके पास हो रही है, ओरिजिन से पास हो रही है, मतलब ऑर्थो सेंटर से पास हो रही है। तो बस हमें यही बताना था कि the line three x plus two y is equals to zero always passes through the option four ortho centre. ठीक है, हमारा ऑप्शन फोर ट्रू होगा, ऑर्थो सेंटर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।